Assalamu alaikum students, welcome you all in biology class. As you know students, we were doing chapter number 1, Introduction to Biology, and in our previous class we have read about the individual level and population level. ठीक है, प्रीवियस क्लास में हमने इंडिविजुअल लेवल और पॉपुलेशन लेवल को डिस्कस किया था। और you know very well students के जो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है इनका start sub atomic and atomic level से होता है। ठीक है, उसके बाद हमने मॉलिक्यूलर लेवल स्टडी किया था। ठीक है, देन उसके बाद हमने organelle and cell level study किया, फिर organ and organ system, tissue level and then फिर organ and organ system level को स्टडी किया था। ठीक है, देन उसके बाद हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको इंडिविजुअल एंड पॉपुलेशन लेवल पढ़ाया था। ठीक है, तो पहले हम उसका एक रिव्यू ले लेते हैं इंडिविजुअल एंड पॉपुलेशन लेवल का, कि इंडिविजुअल लेवल क्या था कि different organs and organ systems are organized together to form individual organisms के जो इंडिविजुअल्स इंडिविजुअल लेवल बनता कैसे है कि जब ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम असेंबल्ड हो जाते हैं तो उसके बाद एक इंडिविजुअल, एक ऑर्गेनिज्म, एक जानदार बन जाता है। ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट लेवल पॉपुलेशन का था। ठीक है, a group of organism of the same species located at the same place in the same time. एक जगह पर एक ख़ास किस्म की स्पीशीज़, ठीक है, एक ही स्पीशी मौजूद है, ठीक है, उसके ग्रुप की सूरत में एग्जिस्ट कर रही है सेम स्पीशीज़ सेम प्लेस पर एट द सेम टाइम, एक ही वक्त में, तो वो हमारे पास क्या कहलाएगी, पॉपुलेशन कहलाएगी, उसकी आबादी कहलाएगी। ठीक है, और इसके अलावा हमने साइड ब्लॉक में स्पीशीज़ के बारे में पढ़ा था कि वो ऑर्गेनिज्म जो इंटरब्रीड कर सकते हैं, जो कि फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं और नए ऑफ स्प्रिंग्स प्रोड्यूस कर सकते हैं, और जो उनके ऑफ स्प्रिंग्स हैं, ठीक है, वो कैसे होने चाहिए, फर्टाइल होने चाहिए। ठीक है, फर्टाइल का मीनिंग मैंने आपको बताया था कि वो ऑर्गेनिज्म जो आगे जाके, यानी वो ऑफ स्प्रिंग्स जो आगे जाके मज़ीद फर्टिलाइजेशन करके नए ऑर्गेनिज्म बना सकते हों। ठीक है, और हैबिटेट हमने पढ़ा था कि habitat means the area of environment in which organisms lives, के वो जगह जहाँ पर कोई भी ऑर्गेनिज्म रह रहा होता है वो उसका मस्कन होता है, वो उसका हैबिटेट होता है। ठीक है, तो students as you can see in this slide कि individual level and population level हम पढ़ चुके हैं, तो नेक्स्ट लेवल आपको क्या नज़र आ रहा है, डेफिनेटली कम्युनिटी लेवल है। ठीक है, सो आज के लेक्चर में हमने जो रिमेनिंग टू लेवल्स हैं in the levels of organization उसको हमने स्टडी करना है। फर्स्ट हमारे पास है कम्युनिटी लेवल। डेफिनेशन देख लें, आपकी बुक पे भी लिखी हुई है, इसको मार्क कर लें डेफिनेशन को कि a community is an assemblage of different populations interacting with one another in same environment. एक ही जगह पर अगर मुख्तलिफ पॉपुलेशंस इकट्ठी हो गई हैं, ठीक है, एक पॉपुलेशन में तो हमने पढ़ा था कि एक पॉपुलेशन में एक ही तरह के ऑर्गेनिज्म, एक ही तरह की स्पीशीज़ एग्जिस्ट कर रही होगी। ठीक है, तो अगर डिफरेंट पॉपुलेशंस एग्जिस्ट कर रही हैं, ठीक है, तो वो मिल के डिफरेंट पॉपुलेशंस क्या बनाएंगी, एक कम्युनिटी बनाएंगी। ठीक है, और एक ख़ास एनवायरनमेंट के अंदर रह रही हों। ठीक है, जैसे अगर हम एग्जांपल ले लें जनरल एक आपको एग्जांपल दूँ किसी ख़ास एरिया पर या किसी भी एक लोकेटेड एरिया के अंदर वहाँ पर डॉग्स भी मौजूद हैं, वहाँ पर कैट्स भी मौजूद हैं, ठीक है, वहाँ पर और दूसरे रैबिट्स की स्पीशीज़ भी वहाँ पर मौजूद है, वहाँ पॉपुलेशन मौजूद है, तो वो सारे मिल के एक क्या बना देंगे, एक कम्युनिटी बना देंगे, ठीक है। एग्जाम्पल आपकी बुक में क्या लिखी हुई है, एग्जाम्पल को की हेडिंग मार्क कर लें अपनी बुक के ऊपर कि a forest may be considered as a community, it includes different plants, micro organisms and fungi and animals. हम फॉरेस्ट को, ठीक है, एक कम्युनिटी की एग्जांपल ले सकते हैं। अब फॉरेस्ट में सिर्फ प्लांट्स तो एग्जिस्ट नहीं कर रहे, ठीक है, प्लांट्स एक स्पीशी है, ठीक है, फॉरेस्ट में फॉरेस्ट में प्लांट्स की एग्जिस्टेंस के अलावा बहुत सारे और दूसरे भी ऑर्गेनिजम्स हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं that are existing. वो कौन कौन से हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, ठीक है। उसके अलावा बहुत सारे टाइप्स ऑफ एनिमल्स एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे अक़साम के एनिमल्स वहाँ पर फॉरेस्ट के अंदर हो सकते हैं, डिफरेंट काइंड्स के हो सकते हैं। और उसके अलावा फंजाई, प्लांट्स भी एक काइंड के नहीं होते, डिफरेंट काइंड्स के होते हैं प्लांट्स भी। तो वो सारे के सारे अगर आप फॉरेस्ट को देखें तो फॉरेस्ट तो एक ही जगह पर एग्जिस्ट कर रहा है, एक ही क्लाइमेटिक कंडीशंस में सर्वाइव कर रहा है, तो उसके अंदर डिफरेंट जो है वो पॉपुलेशंस क्या कर रही हैं, एग्जिस्ट कर रही हैं, ठीक है। उन डिफरेंट पॉपुलेशंस की वजह से हम उसको फॉरेस्ट को क्या कहेंगे, एक कम्युनिटी कहेंगे, ठीक है। तो ये आपने एक इसकी कम्युनिटी की डेफिनेशन हमने पहले देखी, फिर हमने उसकी एग्जांपल देखी। अब it is the most important point that is related to the community कि communities are the collections of organisms in which one population may increase and other may decrease. कि पॉपुलेशन के अंदर डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स रह रहे हैं ना, डिफरेंट पॉपुलेशंस रह रही हैं, तो पॉपुलेशन का नंबर इंक्रीज और डिक्रीज कर सकता है, वेरी कर सकता है, ठीक है, चेंज होता रहता है। अगर एक पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो दूसरी पॉपुलेशन डिक्रीज भी हो सकती है। मैं आपको एक जनरल एग्जांपल दे दूं अगर कि हम प्रीडेटर और प्रे के रिलेशनशिप को देख लेते हैं। प्रीडेटर और प्रे का रिलेशनशिप कैसा होता है, यानी एक शिकार है दूसरा शिकारी है, एक ऑर्गेनिज्म ऐसा है जो दूसरे ऑर्गेनिज्म को खाने वाला है, ठीक है। चलें डॉग एंड कैट की ले लेते हैं, जैसे डॉग्स कैट्स को अगर खा लेते हैं, ठीक है, तो इससे क्या होगा कि अगर डॉग्स जो है वो कैट्स को खा रहे हैं तो कैट्स का नंबर पॉपुलेशन में इनका नंबर क्या होना चाहिए, डिक्रीज होना चाहिए, और डॉग्स का क्या होना चाहिए, इंक्रीज होना चाहिए। तो जब ये किसी एक कम्युनिटी में सर्वाइव कर रहे होंगे, किसी एक कम्युनिटी के अंदर रह रहे होंगे, तो इनका नंबर वेरी करेगा, ठीक है। तो यानी कि जहाँ ऐसी कम्युनिटीज़ में बेशक कलेक्शन ऑफ ऑर्गेनिजम्स है, लेकिन वहाँ पर नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म क्या होता रहेगा, चेंज होता रहेगा, वेरी करता रहेगा। अगर एक डिक्रीज हो रहा है तो दूसरा इंक्रीज हो सकता है, अगर एक इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा डिक्रीज हो सकता है। वो किसी भी रिलेशन और किसी भी इंटरेक्शन की वजह से हो सकता है, ठीक है। Types of community majorly students अगर हम uh, आपकी बुक के रेफरेंस से देखें तो हमारे पास कम्युनिटी की टू टाइप्स होती हैं। एक को कहते हैं हम सिंपल और एक होती है कॉम्प्लेक्स कम्युनिटी, ठीक है। तो simple community as its name showing, simple community बहुत सिंपल सी कम्युनिटी होगी जिसमें नंबर ऑफ पॉपुलेशंस कम होंगी, members of organism in within population कम होगा, तो वो हमारे पास एक सिंपल सी जो है कम्युनिटी हो जाएगी। कॉम्प्लेक्स कम्युनिटी वो होगी जो कॉम्प्लिकेटेड होगी, जिसमें नंबर भी चेंज होगा पॉपुलेशन का भी और मेंबर्स ऑफ द पॉपुलेशन का भी चेंज होता रहेगा, ठीक है। तो सिंपल कम्युनिटी को पहले हम देख लेते हैं। आपकी बुक में ये सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं, जैसे स्लाइड्स पर हेडिंग्स गिवन है, आप उन्हीं हेडिंग्स को अपनी बुक पर मार्क कर लें एज इट इज़, ठीक है। सिंपल कम्युनिटी क्या है, एग्जाम्पल क्या है इसकी, fallen log with various population in it. In the simple community number and size of population is limited, that is the most important point. And so in any change in the biotic and abiotic factors may have drastic and the long lasting effects. क्या मतलब है इस बात का? सबसे पहले सबसे पहले तो देखें सिंपल कम्युनिटी क्या है कि सिंपल कम्युनिटी के अंदर किसे हम सिंपल कम्युनिटी कहेंगे कि एक ऐसी कम्युनिटी जिसमें नंबर और साइज ऑफ पॉपुलेशन लिमिटेड हो, ठीक है, यानी पॉपुलेशन का नंबर भी लिमिटेड हो, ठीक है, और पॉपुलेशन का साइज भी, यानी कितनी बड़ी पॉपुलेशन है कितनी छोटी पॉपुलेशन, उसका साइज भी क्या होता है, लिमिटेड होता है। एग्जाम्पल आपको उन्होंने दी है फॉलन लॉग की, ठीक है, उसके अंदर फॉलन लॉग का मतलब ये आपको स्लाइड के बैकग्राउंड में एक फॉलन लॉग नज़र आ रहा है, यानी एक लकड़ी का वो पीस जो कि क्या है कि अलग हो चुका है और वो उसके अंदर डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। आ, उस पर फंगस भी लग सकती है, उस पर छोटे छोटे दूसरे प्लांट्स भी उस पर ग्रो कर सकते हैं और उसके अंदर टर्माइट्स की एग्जिस्टेंस, जिसे हम दीमक कहते हैं, उसकी एग्जिस्टेंस भी हो सकती है, ठीक है। तो फॉलन लॉग जो है उसके अंदर पॉपुलेशन, अब देखें यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म है, टर्माइट्स की एग्जिस्टेंस भी है, फंगस की एग्जिस्टेंस भी है, स्मॉल प्लांट्स की एग्जिस्टेंस भी है, तो डिफरेंट पॉपुलेशन हैं और ये सारे एक ही एरिया, एक ही फॉलन लॉग के अंदर एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो it's mean कि ये क्या हुई, एक कम्युनिटी हुई, लेकिन कम्युनिटी किस टाइप की है, सिंपल है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर पॉपुलेशन का नंबर भी लिमिटेड है और डेफिनेटली पॉपुलेशन के जो मेंबर्स हैं, जो ऑर्गेनिज्म है, जो उसका साइज है, वो भी क्या है, लिमिटेड होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, so any change in biotic and abiotic factors may may have a drastic and long lasting effect. इस बात को भी समझ लीजिए स्टूडेंट्स कि अगर बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर में चेंज आता है, बायोटिक फैक्टर्स कौन से होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है, लिविंग जो क्रिएचर होती है एनवायरनमेंट के अंदर, हम उसको बायोटिक कहते हैं। तो अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म में कोई चेंज आ जाए या एबायोटिक जो नॉन लिविंग है, जो एयर है, टेम्परेचर है, ठीक है, रेन है, ये सारे क्या हैं, एबायोटिक हैं, इनमें कोई चेंज आता है तो बायोटिक में चेंज आए या एबायोटिक में चेंज आए, सिंपल कम्युनिटी के ऊपर उसका बड़ा शदीद किस्म का रिएक्शन आएगा। मतलब क्या है, इफेक्ट आएगा, इसलिए क्योंकि वो तो लिमिटेड है, साइज़ और पॉपुलेशन का जो साइज़ है और जो नंबर है वो लिमिटेड है, तो इसलिए वहाँ पर ड्रास्टिंग और लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट आएंगे। ड्रास्टिंग कहते हैं बड़ा सीवियर, शदीद किस्म का इफेक्ट आएगा, ठीक है, मुतासिर होगी बुरी तरह से सिंपल कम्युनिटी, और लॉन्ग लास्टिंग भी बहुत देर तक असर असरात जो है उसके रहेंगे, ठीक है, उस कम्युनिटी के ऊपर।
The next type of community is the complex community ठीक है? अब जो आपने सिंपल कम्युनिटी पढ़ी है, उसी को आप रिवर्स कर लें तो आपके पास कम्प्लेक्स कम्युनिटी बन जाएगी। कॉम्प्लेक्स कम्युनिटी एग्जांपल में हम फॉरेस्ट कम्युनिटी ले लेते हैं अपॉन्ड कम्युनिटी ले लेते हैं, ठीक है? फॉरेस्ट कम्युनिटी की एग्जांपल हमने पहले ही डिस्कस कर ली है कि एक फॉरेस्ट के अंदर प्लांट्स भी एग्जिस्ट कर रहे हैं एनिमल्स भी एग्जिस्ट कर रहे हैं और फंगस भी एग्जिस्ट कर रही है माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी एग्जिस्ट कर रहे हैं और बच्चों इनका नंबर वेरी कर रहा है। पॉपुलेशन भी a lot a lot of uh, number of population existed within the uh, forest community as well as the size of population is also vary ठीक है? पॉपुलेशन भी बहुत बड़े पैमाने के ऊपर, उनका साइज़ भी बहुत पैमाने पर, बड़े पैमाने पर एग्जिस्ट करता है। तो अगर कोई जंगल है तो जंगल में बहुत बड़े पैमाने पे मुख्तलिफ़ किस्म के दरख्त जो हैं वो एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है? तो पॉपुलेशन का साइज़ भी बड़ा होता है इसमें, ठीक है? नंबर भी उनका पॉपुलेशन का नंबर भी ज़्यादा होता है फॉरेस्ट के अंदर देख लें और अगर हम पॉन्ड के अंदर देखें यानी तालाब के अंदर देखें तो उसके अंदर भी aquatic organisms different type of aquatic organism exist कर रहे होंगे different population of aquatic organisms exist कर रही होंगी, ठीक है? प्लांट्स um, बहुत सारे एक्वेटिक प्लांट्स होंगे जो एग्जिस्ट कर रहे होंगे वहाँ पर, ठीक है? तो पॉन्ड्स की कम्युनिटी ले लें या फॉरेस्ट की कम्युनिटी ले लें, दोनों ही कॉम्प्लेक्स कम्युनिटी हैं, ठीक है? तो यहाँ पर एक स्टेटमेंट मैंने लिखी है number and size of population is not limited कि इसमें ना तो नंबर ऑफ़ पॉपुलेशन को आप लिमिटेड कह सकते हैं, ना ही आप नंबर और साइज़ ऑफ़ पॉपुलेशन को लिमिटेड कह सकते हैं। दोनों चीज़ें क्या होंगी? लिमिटेड नहीं होंगी अनलिमिटेड होंगी, ठीक है? The next level in the levels of organization that is the last level of level of organization is the biosphere level ठीक है? बायोस्फीयर लेवल बायो यानी लाइफ को हम कहते हैं, यानी कि लाइफ जिस एक ऐसा लेवल जिसमें ऑल लाइफ की एग्जिस्टेंस है। तो डेफिनेशन क्या हुई? The part of the earth inhabited by organisms community is known as biosphere जितनी कम्युनिटी अर्थ के ऊपर एग्जिस्ट कर रही हैं, उन तमाम, वो तमाम पोर्शन अर्थ का जिस पे कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म एग्जिस्ट कर रहा है, वो मिल के क्या बनाते हैं? बायोस्फीयर बनाते हैं, ठीक है? The part of the earth inhabited by organisms community यानी ज़मीन का वो हिस्सा जहाँ पर कोई भी कम्युनिटी एग्जिस्ट कर रही है ऑर्गेनिज्म की, वो हिस्सा आ जाता है किसमें? बायोस्फीयर में। और वो मिल के एक क्या बना देता है? बायोस्फीयर। अगर वैसे ओवरऑल देखा जाए तो it's mean के पूरी अर्थ के ऊपर ही हमारे पास डिफरेंट स्फेयर्स हैं, एटमॉस्फेयर है, लिथोस्फेयर है, ठीक है, ये डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास स्फेयर्स हैं, डिवीजन की हुई हमने बायोस्फीयर की, और इन सब के अंदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स की एग्जिस्टेंस है, ठीक है। तो हम कंप्लीटली ओवरऑल क्या कहेंगे इसको? बायोस्फीयर कहेंगे। अगर आपको बायोस्फीयर की डेफिनेशन आएगी तो आप क्या लिखेंगे कि part of the earth inhabited by organisms community is communities is known as biosphere, ठीक है। इनहेबिटेड का मतलब होता है कि जहाँ पर रिहाइश पजीर है, ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट कर रहे हैं, ऑर्गेनिजम्स की कम्युनिटीज़ रह रही हैं, वो क्या बनाते हैं? बायोस्फीयर का लेवल बनाते हैं।
नेक्स्ट बायोस्फीयर में ही बच्चों आपको इकोसिस्टम की डेफिनेशन भी दी हुई है, ठीक है? तो उसको भी हाईलाइट कर लें अपनी बुक के ऊपर, ब्रैकेट के अंदर गिवन है आपको, वो इकोसिस्टम की डेफिनेशन है। Biosphere constitute of all ecosystems, definition of ecosystem क्या है आपके पास, जो ब्रैकेट में आपकी बुक में लिखी है वो इकोसिस्टम की डेफिनेशन है, ठीक है, बायोस्फीयर के टॉपिक में। Areas where living organisms interact with the non-living components of the eco of the ecosystem, ठीक है। uh, अब आपके पास क्या है, इन्वायरमेंट है यहाँ पर, ठीक है, कि जब लिविंग ऑर्गेनिज्म और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म इकट्ठे क्या कर रहे होते हैं, इंटरेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। किसी भी एरिया के अंदर लिविंग और नॉन लिविंग दोनों की एग्जिस्टेंस एक साथ होती है, क्योंकि लिविंग ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल डिपेंड कर रहा होता है नॉन लिविंग थिंग्स के ऊपर। तो जो लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स के का जो इंटरेक्शन है, जैसे अगर ह्यूमंस ह्यूमन बींग्स की बात करें तो ह्यूमन बींग्स ऑक्सीजन लेते हैं इन्वायरमेंट में से, एयर में से, ठीक है। तो एयर हमारे पास क्या है, नॉन लिविंग में आती है, एयर तो लिविंग में नहीं आती है, तो हमारा इसके साथ एक स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन है। तो ये जो इंटरेक्शन है, ठीक है, जहाँ एक ऐसा एरिया जहाँ पर कोई भी जानदार लिविंग ऑर्गेनिजम्स नॉन लिविंग के साथ इंटरेक्ट कर रहे हों इन्वायरमेंट में, उसको हम क्या कहते हैं, इकोसिस्टम कहते होते हैं, ठीक है, इकोसिस्टम कहते होते हैं। अब बायोस्फीयर किस पे मुश्तमिल है, सारे इकोसिस्टम्स के ऊपर मुश्तमिल है, और ये मिल के क्या बनाता है, zone of life on earth, ठीक है। इस पूरे बायोस्फीयर में जहाँ पर तमाम लिविंग ऑर्गेनिज्म की एग्जिस्टेंस है, इसको हम zone of life on the earth भी कहते हैं। अगर आपको क्वेश्चन आ जाता है कि define zone of life on earth, तो आपको यही biosphere constitute of all ecosystem से लेके एंड तक सारी स्टेटमेंट लिख के देनी है, जिसमें आप इकोसिस्टम की डेफिनेशन भी लिखोगे, ठीक है। सो, यहाँ पर स्टूडेंट आपका आज का लेसन एंड होता है, ठीक है। हमारा ये टॉपिक जो हमने स्टार्ट किया था लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का, ये यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन को हम स्टडी करेंगे। जो नेक्स्ट डायरी है आप लोगों के लिए वो रीड करना है आपने बुक पेज नंबर टेन को थॉरली अच्छे तरीके से, और लर्न करने हैं आपने आज के दोनों पढ़ाए जाने वाले टॉपिक्स जो कि आपके पास कम्युनिटी लेवल है और बायोस्फीयर लेवल है, ठीक है। Take care of yourself students. अल्लाह हाफ़िज़।